यहां पर मेरे पास चार लौंग है, काली इलाईची है, दालचीनी है और यह है स्टार फुल के दो पत्ते तो खल बट्टे में डालकर इसे मोटा मोटा कूट लेते हैं एक पैंड में हम थोड़ा सा तेल डालेंगे और उतना ही हम बटर डालेंगे आप घी भी डाल सकते हो ब्राउन बनारी हूं उसके लिए तड़्का तयार कर रही हूं तो डाल को उबाल्द समय चितना ससतेाज़ कापाणा पावडर डाले यूप कन दोए कर अचना कि अलें घृण के तमाटर के प्यार डाल देंगे, टमाटरों को ढखकर पका लेते हैं, टककन खोलते हैं और रेखते हैं टमाटरों को, टमाटर भी हमारे अच्छी तरह से पक चुके हैं, घर की मलाई डाल देंगे, आप क्रेम भी डाल सकते हो तो दो चमच टालूंगी मैं, इने भी हम अच्छी तरह से पका लेते हैं डखकर तकन खोटते हैं ये देखेगी अच्छी तरह से निकल चुका है काली उड़त की डाल को मैंने रात भर भिगो कर रखा था और इसमें कुकर में मैंने 6 सीटी बजा ली है हल्दी और नमक डाल कर तो ये बहुत ही अच्छी तरह से हाथ से मेश करेंगे न तो ये देखे म हाथ से इस तरह से मैश करेंगे यह ते बहुत ही आसानी से confinement कि ना करते हैं हो जाता है तो सारा हम इसमें डाल डाल देते हैं जब हमसे हाथ में इस तरह से पकड़ कर दबाते हैं तो यह मक्कन की तरह का intern ईसे हम कलची से थोड़ा सा दाल को मैश कर देंगे जिसे की ग्रेवी हमारी काड़ी होचाए तककन खोलते हैं और दाल को देखते हैं, ये दिखे, बहुत ही बड़िया टेस्टी डाल बजी है गी मैंने थोड़ा कम डाला है इसलिए थोड़ा सा निकला हुआ है आप चाहे तो बहुत सारा डाल सकते हैं गी, मक्खान, कुछ भी उपर से हम भरा धनिया डालेंगे उपर से मक्खान या क्रीम डाल कर सर्व कर सकते हैं यह रेखिए डाल की कर्सिस्टेंस एक दम पॉफेक है क्योंकि यह ठंडी होने के बाद में और भी गाड़ा हो जाती है तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन सरूर दबा दीचीगा थैंक यू